जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes पे। आज हम लोग एसएससी सीजीएल और एसएससी जीडी के एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए एसएससी के एग्ज़ाम में बार-बार पूछे जाने वाले most important topic games and award से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि आज का क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपके एग्जाम में सवाल जरूर देखने को मिलेंगे। आप सभी जानते हैं कि खेल और अवार्ड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एसएससी के एग्जाम में यहाँ से आपका एक सवाल जरूर पूछा जाएगा, ठीक है, एक से ज़्यादा सवाल पूछा जाएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग क्लास को अधिक से अधिक शेयर करें और साथ ही साथ क्लास में सारे सवालों के आंसर अवश्य कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। डेविड स्टर्न, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो किस प्रसिद्ध स्पोर्ट्स लीग के आयुक्त थे? आंसर करेंगे David Stern who passed away recently was the commissioner of which famous sports league? Option A Formula One F one, option B National Basketball Association NBA, option C Major League Baseball MLB, option D National Hockey League NHL। तो डेविड स्टर्न, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो किस प्रसिद्ध स्पोर्ट्स लीग के आयुक्त थे? आंसर करना है। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन NBA। तो इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, एनबीए का फुल फॉर्म होता है नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन। तो नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के आयुक्त थे डेविड स्टर्न, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो सही answer option number B, David Stern का हाल ही में निधन हो गया है। David Stern NBA National Basketball Association के आयुक्त थे, याद रखेंगे।
2009 में शुरू हुए मलेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत कितनी बार विजेता बनकर उभरा है? तो आंसर करेंगे 2009 में शुरू हुआ है मलेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट और भारत अब तक कितनी बार मलेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट जीत चुका है यह आपको बताना है। ऑप्शन ए एक बार, ऑप्शन बी दो बार, ऑप्शन सी तीन बार, ऑप्शन डी चार बार। तो याद रखेंगे कि 2009 में शुरू हुए मलेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत अब तक तीन बार विजेता बन चुका है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तीन बार, याद रखेंगे। गोवा का राज्य पक्षी कौन सा है जिसे हाल ही में राष्ट्रीय खेलों 2020 के शुभंकर के रूप में नामित किया गया था? Which is the state bird of Goa that was recently named as the mascot of the mascot of the national games 2020? Option A great hornbill, option B flame throated bulbul, option C greater flamingo, option D Blyth का टैगोपन। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, गोवा का राज्य पक्षी जिसे 2020 राष्ट्रीय खेल में शुभंकर घोषित किया गया था, आपका आंसर क्या होगा? फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल। इंपॉर्टेंट सवाल है, फ्लेम फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल याद रखेंगे। फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल गोवा का राज्य पक्षी है जिसे 2020 के राष्ट्रीय खेलों में शुभंकर नामित किया गया था। Answer option number B flame flame throated bulbul Goa का राज्य पक्षी याद रखेंगे। Electronic dealer financing scheme EDFS किस भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक का एक प्रमुख उत्पाद है? Electronic dealer financing scheme EDFS is a flagship product of which Indian public sector bank? Option A SBI State Bank of India, option B Bank of Baroda, option C Punjab National Bank, option D Union Bank of India. तो इसका सही आंसर क्या होगा आपको बताना है, तो फटाफट आंसर करेंगे। तो याद रखना है electronic dealer financing scheme SBI यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का प्रमुख उत्पाद है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो याद रखेंगे इलेक्ट्रॉनिक डीलर फाइनेंसिंग स्कीम भारतीय स्टेट बैंक का एक प्रमुख उत्पाद है, याद रखिएगा। 2022 में एशियाई फुटबॉल परिसंघ महिला एशियाई कप की मेजबानी करने वाला देश कौन सा है? तो 2022 में एशियाई फुटबॉल परिसंघ महिला एशिया कप का मेजबानी कौन सा देश करेगा? Option A Bangladesh, option B Bharat, option C Nepal, option D Sri Lanka.
तो आपका सही आंसर क्या होगा? Option B Bharat. तो याद रखेंगे 2022 में एशियाई फुटबॉल परिसंघ महिला एशियन कप का मेजबानी कौन करेगा? भारत। और ये फुटबॉल से संबंधित है, तो महिला एशिया कप फुटबॉल 2022 का मेजबानी भारत, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। ठीक है, अगर पूछे आपसे कि तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 का कहां आयोजित होगा, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा में आयोजित होने वाला है, पुरुष वाला। ठीक है, पूछता है एग्जाम में, इसको आप याद रखिएगा। और अगर पूछे फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023 कहां पे होगा, तो फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023 ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आयोजित होगा, याद रखेंगे। अगर आपसे पूछे फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 कहां आयोजित, तो याद रखना भारत में। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 भारत में आयोजित, याद रखना है। अगला पूछे महिला एशियन फुटबॉल कप 2022 भारत। ठीक है, तो ये सवाल आप याद रख सकते हैं। पूछे अगर, एक तो महिला एशिया फुटबॉल वाला तो आप समझ गए, महिला एशिया, महिला एशिया फुटबॉल कप पूछेगा 2022 तो भारत, ठीक है, याद रखना है। अगला यहां से भारत से एक और याद रखिएगा, FIFA under 17, FIFA under 17 महिला विश्व कप भारत में। ठीक है, महिला विश्व कप भारत। तो फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? भारत में, यह भी आप याद रखिएगा। और महिला एशिया फुटबॉल कप पूछेगा 2022 का, तो ये भी इंडिया आपको याद रखना है। किस भारतीय खिलाड़ी ने लगातार तीसरे वर्ष ESPN की female sports person of the year का पुरस्कार जीता? इंपॉर्टेंट सवाल है, किस भारतीय खिलाड़ी ने तीसरे वर्ष ESPN की female sports person of the year का पुरस्कार जीता है? Option A Mary Kom, option B PV Sindhu, option C Saina Nehwal, option D Sania Mirza. तो फटाफट इस सवाल का आंसर करेंगे। तो आपका सही आंसर क्या होगा? Option number B PV Sindhu. तो याद रखेंगे पीवी सिंधु ने लगातार तीसरे वर्ष ESPN की female sports person of the year का पुरस्कार जीता है। ठीक है, पीवी सिंधु ने लगातार तीसरे वर्ष ESPN की female sports person of the year का पुरस्कार जीता है। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखेंगे। हाल ही में भारतीय ग्रैंड मास्टर ने कार्न ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता है। तो आपको बताना है कौन से ऐसे भारतीय चेस ग्रैंड मास्टर हैं जिन्होंने हाल ही में, ठीक है, कांस ओपन चेस टूर्नामेंट जीता है। Option A R Praggnanandhaa, option B D Gukesh, option C Harshvardhan, option D Shashi Kiran. तो याद रखेंगे डी गुकेश। ठीक है, तो भारतीय ग्रैंड मास्टर डी गुकेश ने कान ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता है। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
I am Vijayan जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया, वे किस खेल से जुड़े हैं? इंपॉर्टेंट सवाल है। I am Vijayan जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार के लिए नामित किया गया किस खेल से जुड़े हैं? तो I am Vijayan आपको बताना है, ठीक है। I am Vijayan के बारे में बताना है, इनको इनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो यह किस खेल से जुड़े हुए हैं आपको बताना है। Option A cricket, option B football, option C hockey, option D table tennis. तो आपका सही आंसर क्या होगा? फुटबॉल। तो याद रखेंगे I am Vijayan football के खिलाड़ी हैं जिनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है। तो I am Vijayan किस खेल से संबंधित हैं? तो याद रखेंगे I am Vijayan football के खिलाड़ी हैं जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है, ठीक है। आंसर ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में हम लोग देखते हैं जिनको हाल ही में अर्जुन पुरस्कार या कोई ना कोई पुरस्कार उनको मिला है, ठीक है, जो कि एग्जाम में आपका पूछ सकते हैं, जहां से ध्यान दीजिएगा। जैसे आपसे पूछ सकता है नीरज चोपड़ा, आप जानते हैं नीरज चोपड़ा। अच्छा, ऐसे एक सवाल बनेगा, ध्यान दीजिएगा, आपसे पूछेगा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 कितने लोगों को मिला? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, खेल रत्न पुरस्कार 2021 कितने लोगों को मिला? तो याद रखना है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 12 व्यक्ति को मिला। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 12 व्यक्ति को मिला। किनको किनको मिला? नीरज चोपड़ा को मिला, रवि दहिया को मिला, लवलीना बोरगोहेन को मिला, पीआर श्रीजेश को मिला, अवनी लेखरा, सुमित अंतल, प्रमोद भगत, कृष्णा नागर, मनीष नरवाल, मिताली राज, सुनील छेत्री और मनप्रीत सिंह। तो अब आपका एग्जाम में सवाल जो पूछेगा, इनका नाम से कौन से खेल से जुड़े हैं और किस राज्य से बिलोंग करते हैं, एक तो इस तरह का सवाल पूछता है। तो इसलिए जितने भी खिलाड़ी जिनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिला है, आपको याद रखना है कि किस किस राज्य से बिलोंग करते हैं और कौन सा खेल खेलते हैं। पहला हो गया। दूसरा, अर्जुन पुरस्कार 2021 कितने व्यक्ति को मिला है? तो अर्जुन पुरस्कार आप जानते हैं खिलाड़ी को मिलता है अर्जुन पुरस्कार, है ना। तो अर्जुन पुरस्कार कितने खिलाड़ियों को मिला है आपको बताना है 2021 में। तो अर्जुन पुरस्कार 2021 35 खिलाड़ी को मिला है, 35 व्यक्ति को मिला है, 35 खिलाड़ी को मिला है। तो अब इन 35 खिलाड़ी में से जो इंपॉर्टेंट होंगे, जो ज़्यादा फेमस हैं, वहाँ से आपका सवाल में, वहाँ से आपका एग्जाम में सवाल बन सकता है, ठीक है। अर्जुन पुरस्कार से रिलेटेड जो भी खिलाड़ी हैं, जैसे आपसे पूछ देगा दीपक पुनिया किस खेल से जुड़े हैं, कुश्ती से जुड़े हैं, किस राज्य से जुड़े हैं, हरियाणा से, क्योंकि उनको अर्जुन पुरस्कार मिला है 2021 में। समझ में आया। इसके अलावा द्रोणाचार्य पुरस्कार से संबंधित जो भी व्यक्ति हैं वहां से भी आपका सवाल बन सकता है, ध्यान रखेंगे। तो अब यहां से हम लोग थोड़ा सा देखते हैं कौन कौन सा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है।
नीरज चोपड़ा आप जानते हैं एथलेटिक्स के प्लेयर हैं, नीरज चोपड़ा हरियाणा से बिलोंग करते हैं। रवि दाहिया आपसे पूछेगा कहाँ से बिलोंग करते हैं रवि दाहिया और किस खेल से जुड़े हैं, तो रवि दाहिया हरियाणा के हैं, रवि दाहिया हरियाणा के हैं और रवि दाहिया याद रखना है कुश्ती के प्लेयर हैं, कुश्ती के प्लेयर हैं रवि दाहिया। अगला याद रखना है लवलीना, लवलीना बोरगोहेन, लवलीना बोरगोहेन किस देश से, मतलब किस खेल से बिलोंग करती है और किस राज्य से? लवलीना बोरगोहेन आसाम से बिलोंग करती हैं, लवलीना बोरगोहेन आसाम से बिलोंग करती हैं और लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाज हैं, बॉक्सर हैं, क्या हैं? बॉक्सर हैं, याद रखेंगे। तो लवलीना बोरगोहेन आसाम से बिलोंग करती हैं, लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाज हैं, याद रखेंगे। अगला आपसे पूछता है पी आर श्रीजेश किस खेल से जुड़े हैं, तो आप सभी जानते हैं कि पी आर श्रीजेश हॉकी के प्लेयर हैं, पी आर श्रीजेश, ठीक है, हॉकी के प्लेयर हैं पी आर श्रीजेश और ये किस राज्य से बिलोंग करते हैं? केरल से। तो ये जरूर याद रखेंगे, पी आर श्रीजेश केरल राज्य से बिलोंग करते हैं, हॉकी के प्लेयर हैं पी आर श्रीजेश। अगला है, अगला है अवनी लेखरा। अवनी लेखरा पैरा शूटिंग की प्लेयर है, आपको पता होगा। अवनी लेखरा आपसे पूछेगा अवनी लेखरा, तो पैरा शूटिंग की प्लेयर है, ये याद रखना है, पैरा शूटिंग, पैरा शूटिंग की प्लेयर है अवनी लेखरा, तो ये भी इंपॉर्टेंट नाम है। और अवनी लेखरा कहाँ से बिलोंग करती हैं? राजस्थान से, तो याद रखेंगे पैरा शूटिंग की प्लेयर है अवनी लेखरा, राजस्थान राज्य से बिलोंग करती हैं अवनी लेखरा। सुमित अंतल, सुमित अंतल आपसे पूछेगा किस राज्य से बिलोंग करते हैं सुमित अंतल, तो राजस्थान के हैं सुमित अंतिल, याद रखना है, पैरा एथलीट, पैरा एथलेटिक्स से जुड़े हैं सुमित अंतल, ठीक है, राजस्थान के हैं सुमित अंतल और ये पैरा एथलेटिक्स के प्लेयर हैं सुमित अंतल, तो ये भी आपको याद रखना है, पैरा एथलेटिक्स, पैरा एथलेटिक्स के प्लेयर हैं सुमित अंतल, सुमित अंतल राजस्थान से बिलोंग करते हैं। अगला आपसे पूछता है प्रमोद भगत। प्रमोद भगत आप लोग जानते होंगे पैरा बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं प्रमोद भगत, और कहाँ से बिलोंग करते हैं तो याद रखना है उड़ीसा से, या फिर ऑप्शन में आपका बिहार देगा, ठीक है। तो प्रमोद भगत पैरा बैडमिंटन के प्लेयर हैं, उड़ीसा या बिहार से बिलोंग करते हैं, याद रखना है। अगला पूछ सकता है कृष्णा नागर, तो कृष्णा नागर पैरा बैडमिंटन के प्लेयर हैं और कृष्णा नागर याद रखना है राजस्थान से बिलोंग करते हैं। मनीष नरवाल इंपॉर्टेंट है, मनीष नरवाल पैरा शूटिंग के प्लेयर हैं, मनीष नरवाल पैरा शूटिंग के प्लेयर हैं, मनीष नरवाल हरियाणा से बिलोंग करते हैं। मिताली राज आप जानते हैं क्रिकेटर हैं मिताली राज, और मिताली राज राजस्थान से बिलोंग करती हैं, ठीक है, मिताली राज राजस्थान से बिलोंग करती हैं। तो इस तरह का सवाल आपका बनेगा कि जो भी फेमस खिलाड़ी हैं जिनको मेजर ध्यानचंद पुरस्कार मिला है या फिर अर्जुन पुरस्कार मिला है या कोई और पुरस्कार मिला है, तो एग्जाम में सवाल बनेगा। सुनील छेत्री आपसे पूछेगा, तो सुनील छेत्री को आप लोग जानते होंगे कि सुनील छेत्री फुटबॉल के प्लेयर हैं सुनील छेत्री, और किस राज्य से बिलोंग करते हैं? आंध्र प्रदेश से। समझ में आया? तो सुनील छेत्री फुटबॉल के प्लेयर हैं, सुनील छेत्री आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं। मिताली राज क्रिकेट की प्लेयर हैं, राजस्थान से बिलोंग करते हैं। मनप्रीत सिंह पूछेगा, तो मनप्रीत सिंह हॉकी के प्लेयर हैं, मनप्रीत सिंह याद रखेंगे, मनप्रीत सिंह हॉकी के प्लेयर हैं मनप्रीत सिंह, और पंजाब से बिलोंग करते हैं मनप्रीत सिंह, ठीक है। तो मनप्रीत सिंह हॉकी और पंजाब से बिलोंग करते हैं मनप्रीत सिंह, याद रखिएगा।
ठीक है, तो इस तरह का सवाल एग्जाम में पूछेगा। अगला आपसे पूछ सकता है भावना पटेल। भावना पटेल को अर्जुन पुरस्कार मिला है, तो आपसे पूछेगा भावना पटेल किस राज्य से बिलोंग करती हैं, तो भावना पटेल गुजरात से बिलोंग करती हैं, याद रखेंगे भावना पटेल गुजरात से बिलोंग करती हैं और पैरा टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं। पैरा टेबल टेनिस की खिलाड़ी जरूर याद रखिएगा, पूछा जाएगा एग्जाम में, पैरा टेबल टेनिस की प्लेयर हैं। ठीक है, तो भावना पटेल गुजरात राज्य से बिलोंग करती हैं, पैरा टेबल टेनिस की प्लेयर है भावना पटेल, याद रखिएगा। अगला आपसे पूछ सकता है वरुण कुमार। वरुण कुमार हॉकी के प्लेयर हैं, हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं। वरुण कुमार को अर्जुन पुरस्कार मिला है, याद रखिएगा। वीरेंद्र लाकड़ा, वीरेंद्र लाकड़ा हॉकी के प्लेयर हैं, झारखंड राज्य से बिलोंग करते हैं और वीरेंद्र लाकड़ा को भी अर्जुन पुरस्कार मिला है, याद रखेंगे। शिखर धवन को आप लोग जानते ही हैं, शिखर धवन क्रिकेटर हैं और शिखर धवन दिल्ली से बिलोंग करते हैं। शिखर धवन को भी अर्जुन पुरस्कार 2021 में मिला है, ठीक है, तो याद रखिएगा। इसके अलावा वंदना कटारिया, वंदना कटारिया हॉकी की प्लेयर हैं, उत्तराखंड से बिलोंग करती हैं वंदना कटारिया, और वंदना कटारिया को भी अर्जुन पुरस्कार 2021 मिला है, याद रखेंगे। ठीक है, समझ में आया? तो इसको आप अच्छे से कर लीजिएगा। यहाँ पे आपका सही आंसर क्या होगा? I am Vijayan, जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है, फुटबॉल से रिलेटेड है, आंसर ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के नैतिकता अधिकारी और लोकपाल के रूप में फिर से किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर करेंगे बीसीसीआई के नैतिकता अधिकारी और लोकपाल के रूप में फिर से किन्हें नियुक्त किया गया है? Option A D K Jain, option B Sourav Ganguly, option C Jay Shah, option D W V Raman. तो आपको बताना है, इंपॉर्टेंट सवाल है, who has been reappointed as the ethics officer and ombudsman of board of cricket, board of control for cricket in India. ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर पूछे बीसीसीआई की स्थापना, आपको पता होगा 1927 में बीसीसीआई की स्थापना हुई थी, 1927 में बीसीसीआई का स्थापना हुआ था। अगर पूछे आईसीसी का स्थापना, तो आईसीसी का स्थापना 1909 में हुआ था, आईसीसी का स्थापना। ठीक है, तो 1909 में आईसीसी का स्थापना हुआ और बीसीसीआई का स्थापना 1927 में। और बीसीसीआई के नैतिकता अधिकारी और लोकपाल के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है, तो आपको याद रखना option number A D K Jain. ठीक है, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है, बीसीसीआई के नैतिकता अधिकारी और लोकपाल के रूप में फिर से नियुक्त किए गए D K Jain, option number A. अगला सवाल इंपॉर्टेंट है, एक लाख पचास हजार डॉलर, यानी बहुत सारा रकम है, एक लाख पचास हजार डॉलर, एक लाख पचास हजार डॉलर के चेसेबल मास्टर्स टूर्नामेंट में भाग लेने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन है? इंपॉर्टेंट सवाल है, तो आपको बताना है who has become the first Indian to participate in the one lakh fifty thousand dollar Chessable Masters tournament. Option A B Adhiban, option C P Harikrishna, option C R Praggnanandhaa, option D Shashi Kiran. ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखना है पी हरिकृष्णा। ठीक है, तो एक लाख पचास हजार डॉलर के चेसेबल मास्टर टूर्नामेंट में भाग लेने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन है? P Harikrishna, option number B याद रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, पी हरिकृष्णा याद रखेंगे।
अगला सवाल, दाना दाना जातो जातोपकोवा एक प्रसिद्ध भाला फेंक खिलाड़ी हैं, भाला चैंपियन हैं, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश से संबंधित थे? तो आपको बताना है दाना जातोपकोवा एक प्रसिद्ध भाला चैंपियन जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश से संबंधित हैं? ऑप्शन ए चेक गणराज्य, option B Australia, option C United Kingdom, option D रूस। तो याद रखना है चेक गणराज्य के प्लेयर थे। ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका सही आंसर होगा। तो यहां से याद क्या क्या करना है, पूछेगा दाना जोपोतकोवा किस खेल से संबंधित थे, तो भाला चैंपियन। समझ में आ रहा आ रहा है, याद रखना कैसे है, क्वेश्चन कैसे बनेगा, आपको पूछेगा दाना दाना जापोतकोवा किस खेल से संबंधित थे, तो भाला खेल से संबंधित थे, भाला फेंक से संबंधित थे। अब पूछेगा वो किस देश से बिलोंग करते हैं, तो चेक गणराज्य। ठीक है, तो चेक गणराज्य के प्रसिद्ध भाला चैंपियन दाना जोपोतकोवा का निधन हो गया। Answer option number A. हाल ही में अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा करने वाले अरिट्ज अडुरिज किस खेल से जुड़े हैं? तो आपको बताना है इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है, इनका नाम है अरिट्ज अडुरिज, तो ये किस खेल से संबंधित थे? तो आपको बताना है Aritz Aduriz who recently announced his retirement is associated with which sports? Option A football, option B basketball, option C F one racing, option D golf. तो आपका सही आंसर क्या होगा? Option A football. तो याद रखेंगे अरिट्ज अडुरिज फुटबॉल के प्लेयर थे, मतलब फुटबॉल के प्लेयर हैं और इन्होंने अपने रिटायरमेंट की घोषणा की है। तो अरिट्ज अडुरिज फुटबॉल के प्लेयर हैं जो कि अब रिटायरमेंट ले लिया है इन्होंने। ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका सही आंसर होगा। इस वर्ष किस फुटबॉल क्लब ने इतालवी कप जीता जिसे दर्शकों के बिना कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच फिर से शुरू किया गया था? तो आपको बताना है फुटबॉल कौन सा ऐसा फुटबॉल क्लब है जिसने इतालवी कप जीता। ठीक है, कौन सा ऐसा फुटबॉल क्लब है जिसने इतालवी कप जीता जिसे दर्शकों के बिना कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच फिर से शुरू किया गया था? Option A Napolitan, option B Juventus, option C AC Milan, option D S S Lazio. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नेपोलियन। यहाँ याद रखना इटालियन कप कौन सा फुटबॉल क्लब ने जीता, तो याद रखिएगा नेपोलियन फुटबॉल क्लब ने, नेपोलियन फुटबॉल क्लब ने इतालवी कप जीता। Answer option number A. किस रेसिंग ड्राइवर ने Formula One Australian sorry Austrian Grand Prix जीता? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, कौन से रेसिंग ड्राइवर हैं जिन्होंने Formula One Austrian Grand Prix जीता? Option A Valtteri Bottas, option B Lewis Hamilton, option C Sebastian Vettel, option D Charles लेक चार्ल्स लेक्लर्क। तो आपको इस सवाल का आंसर करना है, इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर करेंगे। Formula One Formula One Austrian Grand Prix का खिताब किसने जीता?
ठीक है, Formula one Austrian Grand Prix का खिताब किसने जीता? तो याद रखेंगे वोल्टारी वोट्टास। क्या होगा आंसर आपका? वोल्टारी वोट्टास। तो याद रखिएगा इस सवाल को कि Formula one Austrian Grand Prix का खिताब जीता वोल्टारी वोट्टास ने। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, वोल्टारी वोट्टास ने Formula one Austrian Grand Prix प्रतियोगिता जीती। इस तरह का बहुत सारा सवाल एग्जाम में पूछता है, तो इसको भी आप कर कर लीजिएगा। और भी बहुत सारा सवाल बन सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है। जैसे कि पूछ सकता है फुटबॉल से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट कोई हुआ या क्रिकेट से रिलेटेड टूर्नामेंट हो गया, जैसे आपका पूछ देगा यूरो कप 2020 किसने जीता, तो इटली ने यूरो कप 2020 जीता। किसे हराकर? तो इटली ने इंग्लैंड को हराकर यूरो कप 2020 जीता था, इंपॉर्टेंट है। कोपा अमेरिका फुटबॉल 2021 किसने जीता? तो कोपा अमेरिका फुटबॉल 2021 अर्जेंटीना ने जीता था ब्राजील को हराकर। कोपा अमेरिका फुटबॉल से जुड़ा है। यूरो कप किससे जुड़ा है? फुटबॉल से जुड़ा है। तो इस तरह का सवाल भी बन सकता है ना एग्जाम में कि यूरो कप किस खेल से जुड़ा है, यूरो कप किस खेल से जुड़ा है? तो आप जानते हैं यूरो कप फुटबॉल से जुड़ा है। किससे जुड़ा है? तो याद रखना यूरो कप फुटबॉल से जुड़ा है। और यूरो कप फुटबॉल 2020 किसने जीता? इटली ने इंग्लैंड को हराकर, ठीक है। और याद रखना है पुर्तगाल के फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने सर्वाधिक स्कोर के साथ यूरो 2020 का गोल्डन बूट जीता था। अगला पूछ सकता है कोपा कोपा अमेरिका कप किससे जुड़ा है? तो फुटबॉल से जुड़ा है। कोपा अमेरिका फुटबॉल 2021 अर्जेंटीना ने ब्राजील को हराकर जीता था और इसमें सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में लियोनेल मेसी को पुरस्कृत किया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। कुछ और सवाल यहां से देख सकते हैं, जैसे वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2021 कौन जीता? ये इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2021 कौन जीता? आप बताएंगे वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2021 किसने जीता? अब स्नूकर चैंपियनशिप जहां आता है हम लोग पंकज आडवाणी आंसर कर देते हैं, लेकिन गलत हो जाएगा। यहाँ वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप है तो याद रखना है वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2021 कौन जीता? मार्क सेल्वी, इंपॉर्टेंट नाम है, चौथी बार इन्होंने जीता है, चौथी बार। तो इस सवाल को जरूर याद रखिएगा। वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप पूछेगा, वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2021 कौन जीता? मार्क सेल्वी, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2021 मार्क सेल्वी ने जीता चौथी बार। अगला पूछेगा रेड स्नूकर विश्व कप 2021 कौन जीता? तब आप याद रखिएगा रेड स्नूकर विश्व कप 2021 पंकज आडवाणी ने जीता, भारत के हैं पंकज आडवाणी। और उपविजेता कौन थे? बाबर मसीह। बाबर मसीह पाकिस्तान के स्नूकर के प्लेयर हैं। तो ये भी सवाल पूछ सकता है कि बाबर स्नूकर किस देश के स्नूकर के खिलाड़ी हैं? तो बाबर मसीह याद रखना है पाकिस्तान के स्नूकर खिलाड़ी हैं, जिनको पंकज आडवाणी ने हराया था रेड स्नूकर विश्व कप 2021 में, ठीक है। राइडर कप का संबंध किससे है? आपको पता है राइडर कप का संबंध किससे है? राइडर कप गोल्फ से संबंधित है। राइडर कप 2021 कौन जीता? इंपॉर्टेंट है, बहुत बनता है यहाँ से सवाल। तो राइडर कप गोल्फ से संबंधित याद रखेंगे, राइडर कप गोल्फ से संबंधित है। और राइडर कप 2021 अमेरिका जीता यूरोप को हराकर, याद रखना है अमेरिका जीता। राइडर कप कौन जीता? अमेरिका जीता, ठीक है। तो राइडर कप 2021 गोल्फ से जुड़ा है, कौन जीता? अमेरिका जीता, याद रखेंगे।
किस टूर्नामेंट ने रद्द होने के बावजूद खिलाड़ियों को 12.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर की पुरस्कार राशि का भुगतान करने का निर्णय लिया है? तो आपको बताना है किस टूर्नामेंट ने रद्द होने के बावजूद खिलाड़ियों को 12.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि प्रदान करने का निर्णय लिया है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, विंबलडन आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा। ठीक है, तो आपको पता होगा सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम पूछेगा कौन सा है, तो याद रखना है कि विंबलडन जो है सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम है। विंबलडन जो है लंदन में आयोजित किया जाता है, याद रखेंगे। ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है साल का पहला ग्रैंड स्लैम कौन सा है, तो याद रखेंगे साल का पहला ग्रैंड स्लैम होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन। साल का दूसरा ग्रैंड स्लैम होता है फ्रेंच ओपन, साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम होता है विंबलडन और साल का अंतिम ग्रैंड स्लैम होता है यूएस ओपन, याद रखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछता है एग्जाम में। और यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, विंबलडन। विंबलडन जो है सबसे प्राचीन ग्रैंड स्लैम है, याद रखना है answer option number C. Jack Charlton जिनका हाल ही में निधन हो गया किस क्षेत्र से जुड़े थे? तो आपको बताना है जैक चार्ल्टन जिनका हाल ही में निधन हो गया किस क्षेत्र से जुड़े थे? ऑप्शन ए राजनीति, ऑप्शन बी खेल, ऑप्शन सी व्यापार, ऑप्शन डी साहित्य। तो याद रखेंगे जैक चार्ल्टन खिलाड़ी हैं तो खेल से जुड़े हुए थे जैक चार्ल्टन जिनका हाल ही में निधन हो गया। ठीक है, तो जैक चार्ल्टन जिनका हाल ही में निधन हो गया खेल से जुड़े थे। जेसन होल्डर को हटाकर कौन सा क्रिकेटर दुनिया का शीर्ष क्रम का टेस्ट ऑलराउंडर बन गया है? जेसन होल्डर आप जानते हैं वेस्टइंडीज के हैं, लंबे प्लेयर हैं, लंबे से हैं, बॉलिंग भी करते हैं, बैटिंग भी करते हैं, ऑलराउंडर हैं। तो जेसन होल्डर को हटाकर कौन सा क्रिकेटर दुनिया का शीर्ष दुनिया का शीर्ष क्रम का टेस्ट ऑलराउंडर बन गया? तो आपका आंसर क्या होगा, बेन स्टोक्स। आप जानते हैं बेन स्टोक्स इंग्लैंड के फेमस प्लेयर हैं, बेन स्टोक्स। रविंद्र जडेजा इंडिया के जबरदस्त ऑलराउंडर हैं, फेमस प्लेयर हैं। मिचेल स्टार्क ऑस्ट्रेलिया के बॉलर हैं और रविचंद्रन अश्विन आप जानते हैं इंडिया के बॉलर हैं। तो यहाँ पे क्या आंसर होगा, बेन स्टोक्स, याद रखना है। ठीक है, जेसन होल्डर को हराकर कौन सा क्रिकेटर दुनिया का शीर्ष क्रम का टेस्ट ऑलराउंडर बन गया? Ben Stokes, option number A. किस रेसिंग ड्राइवर ने टस्कन ग्रांड प्रिक्स टूर्नामेंट जीता? इंपॉर्टेंट है, कौन सा ऐसा रेसिंग ड्राइवर है जिसने टस्कन ग्रांड प्रिक्स जीता है, टस्कन ग्रांड प्रिक्स टूर्नामेंट जीता? Option number A Lewis Hamilton, option B Sebastian Vettel, option C Max Verstappen, option D Charles Leclerc. तो आपको बताना है इस सवाल का आंसर क्या होगा आंसर। तो सही आंसर होगा लुइस हैमिल्टन, याद रखेंगे सही आंसर क्या होगा, लुइस हैमिल्टन। इंपॉर्टेंट सवाल है, तो आप याद रखिएगा कि टस्कन ग्रैंड प्रिक्स टूर्नामेंट किसने जीता, Tuscan Grand Prix tournament Lewis Hamilton ने जीता। ठीक है, option number A Tuscan Grand Prix tournament किसने जीता, लुइस हैमिल्टन ने जीता, याद रखिएगा।
युवा मामले और खेल मंत्रालय ने किस खेल संघ को सरकारी मान्यता बहाल किया? तो आंसर करेंगे युवा मामले और खेल मंत्रालय ने किस खेल संघ को सरकारी मान्यता बहाल किया? ऑप्शन ए भारतीय तीरंदाजी संघ, option B ball ball badminton federation of India, option C cycling federation of India, option D boxing federation of India. Important सवाल है, तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए भारतीय तीरंदाजी संघ, आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया को भारतीय, याद रखना है आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया को सरकारी मान्यता बहाल किया जाएगा युवा मामले और खेल मंत्रालय के द्वारा। ठीक है, तो युवा मामले और खेल मंत्रालय ने आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया को सरकारी मान्यता प्रदान की। Answer option number A. किस क्रिकेटर को आईसीसी की पुरुष टी ट्वेंटी और दशक की ओडीआई टीमों का कप्तान नामित किया गया है? तो आप बताएंगे कौन से ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्हें आईसीसी के द्वारा पुरुष टी ट्वेंटी और दशक की ओडीआई टीमों का कप्तान नामित किया गया है। तो आप देख के ही आंसर कर सकते हैं। आंसर क्या होगा? Option number A Mahendra Singh Dhoni, option number A याद रखिएगा। विश्व युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप जहां भारतीय खिलाड़ियों ने सात स्वर्ण पदक जीते का आयोजन कहां किया गया था? यानी विश्व युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन कहां हुआ? इसमें भारतीय महिलाओं ने सात स्वर्ण पदक जीते थे। Option A Russia, option B Poland, option C Ukraine, option D France. तो आपका सही आंसर क्या होगा? पोलैंड। तो याद रखेंगे विश्व युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप पोलैंड में हुआ था। विश्व युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप पोलैंड में हुआ था, जिसमें भारतीय महिलाओं ने सात स्वर्ण पदक जीते थे। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे। ठीक है, अब मुक्केबाजी से भी कुछ सवाल आपका बन सकता है एग्जाम में, जैसे पूछ सकता है एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021, ठीक है, कहाँ पे हुआ था? इंपॉर्टेंट है ये एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 कहाँ पे हुआ था ये? तो याद रखना इसका आयोजन दुबई में हुआ था। आयोजन कहाँ हुआ था? दुबई में आयोजन हुआ था। दुबई कहाँ पे है? यूएई में है। ठीक है, तो दुबई में इसका आयोजन हुआ था। और इसमें भारत में, भारत को पदक तालिका में कौन सा स्थान मिला था? चौथा स्थान मिला था। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा गया है एग्जाम में। चौथा स्थान, भारत को चौथा स्थान मिला था और पहला स्थान मिला था कजाकिस्तान को। तो याद रखिएगा एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 जो कि आपका यूएई के दुबई शहर में हुआ था, भारत को पदक तालिका में चौथा स्थान मिला था और कजाकिस्तान को पहला स्थान मिला था। भारत ने कुल पंद्रह पदक जीते थे। भारत ने एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कुल पंद्रह पदक जीते थे, याद रखना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। और इसमें यह चीज़ याद रखना है, महिला में पूजा रानी को स्वर्ण पदक मिला था, महिला में पूजा रानी को स्वर्ण पदक मिला था मुक्केबाजी में, और पुरुष में संजीत को स्वर्ण पदक मिला था पुरुषों में, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं।
लगातार दो ओलंपिक पदक जीतने वाली भारत की एकमात्र महिला खिलाड़ी कौन है? तो आपको बताना लगातार दो ओलंपिक पदक जीतने वाली भारत की एकमात्र महिला खिलाड़ी कौन है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है और सही आंसर क्या होगा, सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर करेंगे तो आपका सही आंसर होगा PV Sindhu, option number C. तो याद रखेंगे पीवी सिंधु आपका सही आंसर होगा, है ना। तो याद रखेंगे कि लगातार दो ओलंपिक पदक जीतने वाली भारत की एकमात्र महिला खिलाड़ी का नाम क्या है? पीवी सिंधु। आपको पता होगा कि पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक में चीन की हे बिंग जियाओ को हराकर कांस्य पदक जीता। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछ सकता है टोक्यो ओलंपिक में पीवी सिंधु को कौन सा पदक मिला? टोक्यो ओलंपिक में पीवी सिंधु को कांस्य पदक मिला। और पीवी सिंधु दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हैं, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए टोक्यो ओलंपिक से कुछ सवाल आपका इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बन सकता है कि किनको कौन सा पदक मिला। तो आप जानते हैं कि नीरज चोपड़ा जी को गोल्ड मिला था भाला फेंक में, नीरज चोपड़ा हरियाणा से बिलोंग करते हैं, याद रखना है। अगला पूछ सकता है मीराबाई चानू, मीराबाई चानू, मीराबाई चानू को टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक मिला और किस खेल से जुड़ी हैं, आपको ये बताना है। तो मीराबाई चानू रजत पदक मिला, याद रखेंगे मीराबाई चानू को रजत मिला। मीराबाई चानू भारतोलक भारतोलक हैं, ठीक है, भारोत्तोलन से जुड़ी हैं और मीराबाई चानू मणिपुर से बिलोंग करती हैं। तो ये सवाल, तीन सवाल यहाँ से बहुत अच्छा बनता है। मीराबाई चानू किस राज्य से बिलोंग करती हैं? तो मीराबाई चानू मणिपुर से बिलोंग करती हैं, भारोत्तोलन की प्लेयर हैं और मीराबाई चानू को टोक्यो ओलंपिक 2020 में रजत पदक मिला, याद रखेंगे। अगला पूछ सकता है रवि कुमार दाहिया। तो आप जानते हैं रवि कुमार दाहिया कुश्ती के प्लेयर हैं, हरियाणा से बिलोंग करते हैं रवि कुमार दाहिया। तो याद रखेंगे रवि कुमार दाहिया कुश्ती के प्लेयर हैं, कुश्ती के प्लेयर हैं, हरियाणा से बिलोंग करते हैं और इनको कौन सा पदक मिला आपको बताना है। तो रवि कुमार दहिया को टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक मिला था? रजत पदक मिला था। रवि कुमार दहिया को टोक्यो में टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक मिला था, कुश्ती के प्लेयर हैं, हरियाणा से बिलोंग करते हैं, याद रखना है। अगला पूछ सकता है लवलीना बोरगोहेन। तो लवलीना बोरगोहेन आप जानते हैं मुक्केबाज हैं, लवलीना बोरगोहेन है ना, लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाज हैं और ये आसाम से बिलोंग करती हैं, आसाम से बिलोंग करती है लवलीना बोरगोहेन और ये बॉक्सर हैं। और इनको कौन सा पदक मिला था टोक्यो ओलंपिक में? तो याद रखना इनको कहाँ से पदक मिला था, ठीक है, इनको कहाँ से पदक मिला था, इंपॉर्टेंट है, पूछेगा एग्जाम में, ठीक है। अगला पीवी सिंधु, पीवी सिंधु को टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक मिला था, कहाँ से पदक मिला था? पीवी सिंधु को कहाँ से पदक मिला था टोक्यो ओलंपिक में, ठीक है। पीवी सिंधु को टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक मिला, कहाँ से कहाँ से पदक मिला? पीवी सिंधु बैडमिंटन से बिलोंग करती हैं और पीवी सिंधु आंध्र प्रदेश राज्य की रहने वाली हैं, ठीक है। तो पीवी सिंधु आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती हैं, पीवी सिंधु बैडमिंटन खेलती है और पीवी सिंधु को टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक मिला था, याद रखिएगा। अगला पूछता है बजरंग पुनिया। तो बजरंग पुनिया का आप याद रखिएगा, बजरंग पुनिया कुश्ती के प्लेयर हैं, बजरंग पुनिया, बजरंग पुनिया कुश्ती के प्लेयर हैं और बजरंग पुनिया को कौन सा पदक मिला था, इंपॉर्टेंट सवाल है। बजरंग पुनिया, माफी चाहेंगे, बजरंग पुनिया, ठीक है, बजरंग पुनिया कुश्ती के प्लेयर हैं, हरियाणा से बिलोंग करते हैं, हरियाणा से बिलोंग करते हैं। और बजरंग पुनिया को भी कांस्य पदक मिला था टोक्यो ओलंपिक में, तो ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। समझ में आया? तो बजरंग पुनिया कुश्ती के प्लेयर, हरियाणा से बिलोंग करते हैं, टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक मिला था, याद रखेंगे। अगर पूछे आपको कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत को कुल कितना पदक मिला, ठीक है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत को कुल कितना पदक मिला, तो टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत को कितना पदक मिला था आपको बताना है। तो भारत को याद रखना है कुल सात पदक मिला था, ठीक है। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत को कुल सात पदक मिला था, याद रखना है। पूछेगा गोल्ड कितना, तो एक गोल्ड मिला था नीरज चोपड़ा जी को, एक गोल्ड मिला था, आप जानते हैं। इसके बाद दो रजत पदक मिला था, दो रजत पदक किसको किसको, मीराबाई चानू और रवि कुमार दाहिया को रजत मिला था। और चार कांस्य पदक मिला था, चार कांस्य किनको किनको मिला था, तो एक तो लवलीना बोरगोहेन को कांस्य मिला मुक्केबाजी में, पीवी सिंधु को कांस्य मिला बैडमिंटन में, बजरंग पुनिया को कांस्य मिला कुश्ती में, और एक आप जानते हैं कि भारत का जो पुरुष हॉकी टीम था उसको भी कांस्य मिला, पुरुष हॉकी टीम को भी कांस्य मिला हॉकी में। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, टोक्यो ओलंपिक दो हज़ार बीस में भारत को कितना पदक मिला, कुल सात पदक मिला, एक गोल्ड मिला, दो रजत मिला और चार कांस्य मिला था, याद रखेंगे। और एक इंपॉर्टेंट सवाल बनता है कि भारत ने किस देश को हराकर पुरुष हॉकी में कांस्य पदक जीता टोक्यो ओलंपिक में, तो याद रखेंगे भारत ने जर्मनी को, भारत ने जर्मनी को हराकर पुरुष हॉकी में कांस्य पदक जीता। और आपको पता होगा कि भारत ने 41 साल के बाद ओलंपिक में कोई पदक जीता है, ठीक है। तो भारत ने 41 साल के बाद ओलंपिक में कोई पदक जीता है, भारत ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कांस्य पदक जीता है जर्मनी को हराकर, याद रखेंगे। और आखिरी बार भारत ने 1980 के ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था, भारत ने आखिरी बार 1980 के ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था। इस सवाल को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो क्लास को फटाफट आप लोग एक बार शेयर कर दीजिए, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। विश्व एथलेटिक्स रैंकिंग में नीरज चोपड़ा की रैंक क्या है, आपको बताना है विश्व एथलेटिक्स रैंकिंग में नीरज चोपड़ा का रैंक क्या है। नीरज चोपड़ा भाला फेंक से रिलेटेड है, नीरज चोपड़ा हरियाणा राज्य से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और आपको पता होगा टोक्यो टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने गोल्ड जीता था, 87.58 मीटर के थ्रो के साथ टोक्यो ओलंपिक ने गोल्ड जीता था। और इस सवाल का सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, दूसरे नंबर पे। तो याद रखेंगे विश्व एथलेटिक्स रैंकिंग में नीरज चोपड़ा की रैंक दूसरे नंबर पे है, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका सही आंसर होगा। हाल ही में पूर्व दिग्गज फुटबॉलर ग्रेड मूलर का निधन हो गया। उन्होंने फुटबॉल विश्व कप में किस देश का प्रतिनिधित्व किया था, किस देश के कप्तान थे ये फुटबॉल में? तो पहला सवाल यहां से याद रखना है आपको कि ग्रेड मूलर का निधन हो गया, फुटबॉल के खिलाड़ी थे ग्रेड मूलर, और ये किस देश से फुटबॉल खेलते थे आपको ये बताना है। तो आपका सही आंसर होगा पश्चिम जर्मनी। क्या होगा आंसर? पश्चिम जर्मनी। तो याद रखेंगे दिग्गज फुटबॉलर ग्रेड मुलर का निधन हो गया, जो पश्चिमी जो पश्चिम जर्मनी के फुटबॉल टीम के कप्तान थे, ठीक है।
विश्व एथलेटिक्स अंडर 20 चैंपियनशिप के 2021 संस्करण की मेजबानी कौन सा देश किया? आपको बताना है विश्व एथलेटिक्स 2020 चैंपियन के 2021वें संस्करण की मेजबानी किस देश में की गई? Option A Ghana, option B Kenya, option C दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन डी जमैका। तो याद रखेंगे सही आंसर क्या होगा? केन्या आपका आंसर होगा केन्या। ठीक है, तो याद रखेंगे विश्व एथलेटिक्स अंडर 20 चैंपियनशिप 2021 संस्करण की मेजबानी कहाँ की गई? केन्या में की गई। पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी कौन बने? इंपॉर्टेंट सवाल है, पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले आईएएस खिलाड़ी कौन बने? तो आपको पता होगा टोक्यो पैरालंपिक 2020 में जो होने वाला था, तो 2020 टोक्यो पैरालंपिक कब हुआ? तो एक, तो याद रखना है 24 अगस्त से लेकर 5 सितंबर 2021 के बीच में हुआ था टोक्यो पैरालंपिक। ठीक है, तो सोलहवां टोक्यो पैरालंपिक पूछेगा, सोलहवां ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेल का आयोजन कहाँ हुआ? तो सोलहवां ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक खेल का आयोजन टोक्यो में हुआ, इसलिए इसको हम लोग टोक्यो पैरालंपिक 2020 कहते हैं। अब इसका शुभंकर क्या था? तो टोक्यो पैरालंपिक का शुभंकर था सोमाइटी। याद रखेंगे टोक्यो पैरालंपिक 2020 का शुभंकर था सोमाइटी। ठीक है, और इसमें पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी कौन हैं, आपको ये बताना है। इंपॉर्टेंट सवाल है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Suhas Yathiraj. याद रखेंगे आंसर क्या होगा आपका? सुहास यतिराज। ठीक है, तो पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी बने हैं सुहास यतिराज। सुहास यतिराज को रजत पदक मिला है। सुहास यतिराज का संबंध नई दिल्ली से है। सॉरी, याद रखना है सुहास यतिराज के बारे में कि सुहास यतिराज ने रजत पदक जीता है और सुहास यतिराज का संबंध कर्नाटक से है। कर्नाटक से कहां से संबंधित है? कर्नाटक से। ठीक है, और इन्होंने रजत पदक जीता है। कौन सा पदक जीता है? रजत पदक जीता है। किसमें? बैडमिंटन में। रजत जीता है किसमें? बैडमिंटन में। तो ये खेल भी आपसे पूछ सकता है एग्जाम में, कौन सा खेल है? तो बैडमिंटन। ठीक है, तो पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी बने हैं सुहास यतिराज। सुहास यतिराज का संबंध कर्नाटक से है। सुहास यतिराज ने बैडमिंटन में रजत पदक जीता था, याद रखेंगे। और पैरालंपिक खेलों में पदक जीतने वाले वे पहले आईएएस अधिकारी बने हैं, याद रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, याद रखेंगे। ठीक है, तो पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी कौन थे? सुहास यतिराज, आप याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। हाल ही में महिलाओं की 1500 मीटर दौड़ में राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने तोड़ा? तो आपको आंसर करना है महिलाओं की 1500 मीटर दौड़ में राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने तोड़ा? Option A B Aishwarya, option B Parul Chaudhary, option C Harmilan Kaur Bains, option D Sushila Chanu. तो आपको आंसर करना है महिलाओं की 1500 मीटर दौड़ में राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने तोड़ा। तो फटाफट इस सवाल का आप लोग आंसर करेंगे, क्या होगा आंसर? तो याद रखना है आंसर हो जाएगा option number C Harmilan Kaur Bains. तो याद रखेंगे महिलाओं की 1500 मीटर दौड़ में राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने तोड़ा? तो हरमिलन कौर बैस, याद रखेंगे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला सवाल है, किस देश ने 2021 में टी ट्वेंटी विश्व कप ट्रॉफी जीता? तो आपको बताना है, आपको बताना है 2021 में टी ट्वेंटी विश्व कप ट्रॉफी किसने जीता? Option number A New Zealand, option B Australia, option C England, option D दक्षिण अफ्रीका। तो आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया ने जीता था 2021 टी ट्वेंटी विश्व कप ट्रॉफी, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखेंगे। ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया ने 2021 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता था, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला सवाल है, आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर पुरस्कार जीतने वाली एकमात्र दूसरी खिलाड़ी कौन है? आपको बताना है आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर पुरस्कार जीतने वाली एकमात्र दूसरी खिलाड़ी कौन है? Option A Mithali Raj, option B Smriti Mandhana, option C Harmanpreet Kaur, option D Shafali Verma. तो आप जानते हैं ये चारों जो हैं भारतीय महिला क्रिकेट टीम की खिलाड़ी हैं, तो इन चारों में से कौन सी ऐसी महिला क्रिकेटर हैं जिनको आईसीसी के द्वारा महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला है? ठीक है, तो आपको आंसर करना है आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर पुरस्कार जीतने वाली एकमात्र दूसरी खिलाड़ी कौन है, यह आपको बताना है। ठीक है, तो यहाँ आपका आंसर क्या होगा? Smriti Mandhana, option number B, याद रखेंगे स्मृति मंधाना। ठीक है, हाल ही में मिश्रित युगल हाल ही में मिश्रित युगल और महिला युगल का खिताब जीतने वाली दीपिका पल्लिकल कौन सा खेल खेलती है? तो आपको बताना है दीपिका पल्लिकल, दीपिका पल्लिकल कौन सा खेल खेलती है, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो आप लोग जानते भी होंगे दीपिका पल्लिकल कौन सा खेल खेलती है, तो आप जानते हैं क्या होगा आंसर, स्क्वैश। याद रखेंगे दीपिका पल्लिकल स्क्वैश की प्लेयर है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो हाल ही में मिश्रित युगल और महिला युगल का खिताब जीतने वाली दीपिका पल्लिकल स्क्वैश की प्लेयर हैं। और आपको पता होगा दीपिका पल्लिकल दिनेश कार्तिक की पत्नी है। दिनेश कार्तिक आप लोग जानते ही होंगे इंडिया टीम के क्रिकेटर हैं, उन्हीं की पत्नी है दीपिका पल्लिकल। तो दीपिका पल्लिकल किस खेल से जुड़ी हैं? स्क्वैश से। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते? तो आपको बताना है विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते थे? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी छह। तो आपको बताना है विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते। तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए तीन। याद रखेंगे विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते थे, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए तीन, याद रखिएगा। अगला सवाल, पैरालंपिक खेलों में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो आपको बताना है पैरालंपिक खेलों में, इंपॉर्टेंट सवाल है ये बहुत ज़्यादा, पैरालंपिक खेलों में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी। आपको पता होगा कि टोक्यो पैरालंपिक 2020 से सवाल पूछा गया है, तो पैरालंपिक खेलों में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी का नाम क्या है? Option A Avani Lekhara, option B Bhavna Patel, option C Ekta Bhyan, option D Kashish Lakra. तो यहाँ आपका सही आंसर क्या होगा बताएंगे।
तो आंसर करें क्या होगा? अवनी लेखरा। आंसर हो जाएगा आपका Avani Lekhara, option number A याद रखिएगा, ठीक है। तो अवनी लेखरा याद रखना है, पैरालंपिक खेलों में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी का नाम क्या है? अवनी लेखरा, याद रखिएगा, ठीक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कितने खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 दिया गया? तो आपको बताना है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2021 जो है कितने खिलाड़ियों को दिया गया, ठीक है। ऑप्शन ए एक खिलाड़ी, ऑप्शन बी तीन खिलाड़ी, ऑप्शन सी आठ खिलाड़ी, ऑप्शन डी बारह खिलाड़ी। तो सही आंसर क्या होगा? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 कितने खिलाड़ियों को दिया गया? तो आप जानते हैं बारह खिलाड़ियों को, याद रखेंगे बारह खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। किस टेनिस खिलाड़ी ने 2021 में अपना छठा पेरिस मास्टर्स खिताब जीता? तो आपको बताना है कौन से ऐसे टेनिस खिलाड़ी हैं जिन्होंने 2021 में अपना छठा पेरिस मास्टर्स खिताब जीता। Option A Novak जोकोविच, option B Daniil Medvedev, option C Roger Federer, option D Rafael Nadal. तो आपको बताना है कौन से ऐसे टेनिस खिलाड़ी थे, मतलब टेनिस खिलाड़ी हैं जिन्होंने 2021 में अपना छठा पेरिस मास्टर्स खिताब जीता। तो सही आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? नोवाक जोकोविच। तो याद रखेंगे आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए नोवाक जोकोविच। तो नोवाक जो जोकोविच ने अपना छठा पेरिस मास्टर्स खिताब जीता है। तो 2021 का पेरिस मास्टर्स टेनिस खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच, याद रखेंगे। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ the year पुरस्कार जीतने वाली एकमात्र दूसरी खिलाड़ी कौन है? तो आपको बताना आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ the year पुरस्कार जीतने वाली दूसरी एकमात्र दूसरी खिलाड़ी कौन है? Option A Mithali Raj, option B Smriti Mandhana, option C Harmanpreet Kaur, option D Shafali Verma. तो सही आंसर आप लोग पढ़ चुके हैं Smriti Mandhana, option number B याद रखिएगा। किस भारतीय शहर को 2023 अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी सत्र के मेजबान के रूप में चुना गया है? तो आपको बताना है किस भारतीय शहर को 2023 अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र के मेजबान के रूप में चुना गया है। Option A New Delhi, option B Mumbai, option C Chennai, option D Hyderabad. तो फटाफट आंसर करेंगे, आंसर क्या होगा? तो 2023 ओलंपिक समिति सत्र के मेजबान के रूप में किसे चुना गया? आंसर हो जाएगा मुंबई, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? मुंबई, याद रखेंगे। 2023 अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र का मेजबान कौन बना है? Mumbai, option number B. 2022 Beijing शीतकालीन ओलंपिक में पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो 2022 में जो बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक हुआ उसमें पदक तालिका में शीर्ष पर कौन सा देश रहा आपको बताना है। ऑप्शन ए चीन, option B America, option C Norway, option D Germany, ठीक है।
तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी नॉर्वे। याद रखेंगे दो हज़ार, 2022 का जो शीतकालीन ओलंपिक हुआ बीजिंग में, बीजिंग कहाँ है? चीन में। तो 2022 का बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक खेल में शीर्ष पर कौन रहा? तो आप याद रखेंगे नॉर्वे, पहला स्थान पर रहा नॉर्वे। आईसीसी महिला विश्व कप 2022 किस देश ने जीती? आपको बताना आईसीसी महिला विश्व कप 2022 किस देश ने जीता? Option A England, option B Australia, option C दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन डी भारत। तो आईसीसी महिला विश्व कप 2022 किस देश ने जीता? तो आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने आईसीसी महिला विश्व कप 2022 जीता। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आईसीसी महिला विश्व कप 2022 ऑस्ट्रेलिया ने जीता। हाल ही में मिश्रित युगल और महिला युगल का खिताब जीतने वाली दीपिका पल्लिकल कौन सी खेल खेलती है? तो आप जानते हैं दीपिका पल्लिकल स्क्वैश की प्लेयर हैं। ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका आंसर होगा। 2022 मलेशिया ओपन पुरुष खिताब का विजेता कौन है? आपको बताना मलेशिया ओपन पुरुष खिताब 2022 किसने जीता है? Option A Victor Axelsen, option B Momota Kento, option C Kidambi Srikanth, option D Lakshya Sen. और ये बैडमिंटन से जुड़ा हुआ है, ये भी पूछ सकता है मलेशिया ओपन किससे जुड़ा हुआ है? बैडमिंटन से जुड़ा हुआ है। याद रखेंगे मलेशिया ओपन किससे जुड़ा हुआ है? तो मलेशिया ओपन बैडमिंटन से जुड़ा हुआ है। तो मलेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 किसने जीता आपको बताना है। तो यहाँ याद रखना है विक्टर एक्सेलसन, विक्टर एक्सेलसन, ठीक है। तो 2022 मलेशिया ओपन पुरुष खिताब किसने जीता है? तो याद रखेंगे बैडमिंटन का मलेशिया ओपन पुरुष खिताब 2022 विक्टर एक्सेलसन ने जीता है, option number A. Khelo India youth games 2021 का आयोजन स्थल कौन सा है? तो आपको बताना है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का आयोजन कहाँ पे हुआ? Option A Sikkim, option B Haryana, option C Karnataka, option D Kerala. तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको बताना है खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का आयोजन कहाँ पे हुआ? तो याद रखेंगे हरियाणा। खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का आयोजन कहाँ पे हुआ? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का आयोजन हरियाणा में हुआ। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखेंगे। 2022 में चेन्नई द्वारा आयोजित किए जाने वाले 44वें शतरंज ओलंपियाड के शुभंकर का नाम क्या है? आंसर करेंगे 2022 में चेन्नई के द्वारा आयोजित किया जा रहा है 44वां शतरंज ओलंपियाड और इसका शुभंकर का नाम क्या है आपको बताना है। Option A Veera, option B Thambi, option C Arivu, option D Bodhi. तो इसका आंसर क्या होगा आप बताएंगे? तो आपका सही आंसर होगा थम्बी। याद रखेंगे 2022 में चेन्नई द्वारा आयोजित किया जाने वाला 44वां शतरंज ओलंपियाड का शुभंकर क्या है? तो 44वां शतरंज ओलंपियाड का शुभंकर आप याद रखिएगा थम्बी, ठीक है। 44वां शतरंज ओलंपियाड का शुभंकर याद रखेंगे थम्बी, ऑप्शन नंबर बी।
हाल ही में खबरों में रहा मेराज अहमद खान का संबंध किस खेल से है? तो आपको बताना मेराज अहमद खान किस खेल से संबंधित हैं। ऑप्शन ए भारोत्तोलन, ऑप्शन बी शूटिंग, ऑप्शन सी कुश्ती, ऑप्शन डी टेनिस। तो याद रखेंगे मेराज अहमद खान शूटिंग के प्लेयर हैं। मेराज अहमद खान का संबंध किस खेल से है? शूटिंग से, शूटिंग से बिलोंग करते हैं मेराज अहमद खान। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। अब इसको रिलेट करके आप याद रख सकते हैं, बहुत सारे शूटिंग के प्लेयर हैं, जैसे अभिनव बिंद्रा शूटिंग के प्लेयर हैं, ठीक है, तो उनसे आप रिलेट कर सकते हैं। तो मेराज अहमद खान का संबंध किस खेल से है? तो याद रखेंगे शूटिंग के प्लेयर हैं मेराज अहमद खान। भारत ने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में किस खेल में अपना पहला पदक जीता? ठीक है, भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों 2022 में जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ इसमें भारत ने अपना पहला पदक किस खेल में जीता? Option A netball, option B squash, option C lawn bowls, option D rugby sevens. तो आपको इसका आंसर करना है। तो भारत ने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में किस खेल में अपना पहला पदक जीता? तो आपका आंसर क्या होगा? Option number C lawn bowls, याद रखेंगे, आंसर हो जाएगा option number C. T twenty cricket में 600 मैच खेलने वाला पहला क्रिकेटर कौन है? Option A Virat Kohli, option B Rohit Sharma, option C Kieron Pollard, option D Andre Russell. तो आप बताएंगे टी ट्वेंटी क्रिकेट में 600 मैच खेलने वाला यानी 600 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाला पहला क्रिकेटर कौन है? केरान केरन पोलार्ड। आप जानते हैं कहाँ से खेलते हैं, वेस्ट इंडीज के प्लेयर हैं। तो याद रखना है टी ट्वेंटी क्रिकेट में 600 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर कौन है? Kieron Pollard. Kieron Pollard West Indies के प्लेयर हैं, आंद्रे रसेल वेस्ट इंडीज के प्लेयर हैं, बाकी आप इन दोनों को जानते हैं, भारत के प्लेयर हैं। तो आंसर क्या होगा? कैरन पोलार्ड, याद रखेंगे, ठीक है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में 600 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर कैरन पोलार्ड। अगला सवाल, B F W world tour ranking में पुरुष एकल वर्ग में कौन सा भारतीय शटलर शीर्ष स्थान पर है? तो आपको बताना है B W F world tour ranking में पुरुष एकल में, ठीक है, कौन सा भारतीय शटलर जो है शीर्ष स्थान पर है यानी एक नंबर पे है। ऑप्शन ए के श्रीकांत यानी Kidambi Srikanth, option B H S Prannoy, option C Lakshya Sen, option D Chirag Shetty. तो इस सवाल का आप लोग आंसर करेंगे। तो याद रखना है B F W world tour ranking में पुरुष एकल वर्ग में कौन सा भारतीय शटलर शीर्ष पर है? तो H S Prannoy, option number B. हाल ही में आयोजित दिलीप ट्रॉफी का संबंध किससे है? तो सिंपल सा सवाल है, दिलीप ट्रॉफी का संबंध किससे है आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर करेंगे दिलीप ट्रॉफी का संबंध किससे है? क्रिकेट से है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। दिलीप ट्रॉफी किससे संबंधित है? क्रिकेट से है। सी के नायडू ट्रॉफी का संबंध किससे है? क्रिकेट से है। एशेज ट्रॉफी का संबंध किससे है? क्रिकेट से है। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी क्रिकेट है, ऑप्शन नंबर बी में। तो आयोजित, याद रखना है, आयोजित दिलीप ट्रॉफी का संबंध किससे है? तो क्रिकेट से संबंधित है दिलीप ट्रॉफी, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखेंगे, ठीक है। हॉकी से संबंधित भी बहुत सारे ट्रॉफी पूछता है एग्जाम में, तो याद रखिए ध्यानचंद ट्रॉफी का संबंध किससे है? हॉकी से है, पढ़ चुके हैं आप लोग। ध्यानचंद ट्रॉफी का संबंध हॉकी से है, रंगास्वामी कप का संबंध हॉकी से है, बैटन कप का संबंध हॉकी से है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ आपका आंसर हो जाएगा आयोजित दिलीप ट्रॉफी, दिलीप ट्रॉफी क्रिकेट से है, ऑप्शन नंबर बी।
भारत के 36वें राष्ट्रीय खेल 2022 का मेजबान शहर कौन सा है? तो आपको बताना है 36वां राष्ट्रीय खेल 2022 का मेजबान कौन सा शहर है? Option A Roorkee, option B Bangalore, option C Ahmedabad, option D Chennai. तो 36वां राष्ट्रीय खेल 2022 का मेजबान कौन है? अहमदाबाद। याद रखेंगे कि 36वां राष्ट्रीय खेल 2022 का मेजबान कौन बना? अहमदाबाद। तो thirty six national games of India का आयोजन कहाँ पे हुआ? अहमदाबाद में। 36वां राष्ट्रीय खेल 2022 का मेजबान अहमदाबाद। खबरों में रहे पीआर श्रीजेश और सविता पुनिया किस खेल से जुड़े हैं? तो बहुत फेमस नाम है पीआर श्रीजेश, आपको पता होगा। पीआर श्रीजेश और सविता पुनिया किस खेल से जुड़े हैं? तो आप जानते हैं हॉकी के प्लेयर हैं पीआर श्रीजेश। तो पीआर श्रीजेश और सविता पुनिया हॉकी के प्लेयर हैं, याद रखेंगे। पीआर श्रीजेश और सविता पुनिया हॉकी के प्लेयर हैं। आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. तो क्लास को फटाफट एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए और जो बच्चे लाइक नहीं किए हैं प्लीज़ क्लास को लाइक करेंगे। अगला सवाल, खबरों में रहे पंकज आडवाणी किस खेल से जुड़े हैं? तो आपको बताना पंकज आडवाणी का संबंध किस खेल से है, तो आप जानते होंगे, तो आंसर करेंगे option A hockey, option B billiards, option C squash, option D table tennis. तो आप जानते हैं पंकज आडवाणी जो है बिलियर्ड्स के फेमस प्लेयर हैं भारत के, ठीक है। तो पंकज आडवाणी किस खेल से जुड़े हैं? तो याद रखेंगे पंकज आडवाणी बिलियर्ड्स के प्लेयर हैं। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो पंकज आडवाणी बिलियर्ड्स से जुड़े हैं, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। तो इतना ही सवाल था। आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे, क्लास अच्छा लगा हो तो प्लीज़ क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। साथ ही साथ किसी भी टॉपिक में आपको डाउट होगा तो आप लोग कमेंट अवश्य करेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय बीएसए, धन्यवाद।